स्वागत है आप सभी का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 11th classhistory का TestPaper. सो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि आप लोगों का जो Test Series है roshansahstudypoint पे 11th class history, political science और फिजिकल एजुकेशन का Test Series मैंने शुरू किया है, जिसके अंतर्गत तीनों ही सब्जेक्ट के आपको तीन-तीन TestPaper प्रोवाइड कराया जाएगा। तो ये Test Paper 1 है, पॉलिटिकल साइंस का Test Paper 1 अपलोड हो चुका है। तो आप लोग अगर पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट हैं तो वीडियो को एक बार जरूर देख ले, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो जैसा कि आपको पता है कि भाई सेकेंड टर्म का जो एग्जाम है वो 2 घंटे का आपका होने वाला है हिस्ट्री का, और 40 मार्क्स का रहने वाला है। तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने TestPaper तैयार किया है, जिसमें 3 मार्क्स और 6 मार्क्स के क्वेश्चन को मैंने ऐड किया है। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, आप यह कैसे कह सकते हैं कि पुनर्जागरण काल की एक महत्वपूर्ण विशेषता मानवतावाद थी। ठीक है, आप इस मतलब आप ये कैसे कह सकते हैं कि पुनर्जागरण का जो काल था ना, उस समय की एक सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानवतावाद थी। तो भाई बिल्कुल ये जो लाइन है वो तो भाई बिल्कुल सही है कि भाई पुनर्जागरण काल में ही क्या हुआ था, मानवतावाद का भी उदय हुआ था। अब इसमें आपको पता है कि भाई पुनर्जागरण का जो समय काल है वो 14वीं से लेकर 16वीं सदी का माना जाता है, यानी कि मानवतावाद का भी काल समय काल ही माना जाएगा। आपको मानवतावाद की विशेषता एक तरीके से इस क्वेश्चन में बताना है। तो आप मानवतावाद के अंतर्गत आप बता सकते हैं कि भाई मानवतावाद का मतलब होता है मनुष्य के समस्याओं का समाधान करना, है ना, मनुष्य के समस्याओं में रुचि लेना ही क्या है, मानवतावाद है। और मानवतावादी विचार जो विचारक है वो क्या करते हैं, एक तरीके से आप परलोक की अपेक्षा इस लोक की बात करते हैं जिस लोक में हम रहते हैं। ठीक है, तो ये 3 मार्क्स का क्वेश्चन है। देखिए अगर आप 3 मार्क्स के क्वेश्चन को अटैम्प्ट करते हैं तो आप क्या करें, थोड़ा सा 2-3 लाइन में उस क्वेश्चन को समझाए, ठीक है, और उसके बाद जो भी पॉइंट्स होगा ना, जो एग्जैक्ट आंसर है उसको लिखने की कोशिश करें। सीधा आप आंसर लिखना स्टार्ट ना कर दे, पहले क्वेश्चन को समझाए कि भाई क्वेश्चन में क्या आप बताने जा रहे हैं। ठीक है, तो ये चीज़ आप ज़रूर करें, आपको पूरे 3 में से 3 मार्क्स दे दिए जाएंगे, आपके एक भी मार्क्स नहीं कटेंगे। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, लोह प्रगलन की प्रक्रिया में काठ कोयले के प्रयोग की समस्या बताइए। तो दोस्तों जो ऊपर वाला क्वेश्चन था, फर्स्ट क्वेश्चन ही आपका चैप्टर नंबर 7 से है, है ना। और उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन आपका लोह प्रगलन की प्रक्रिया में काठ कोयले के प्रयोग की समस्या बतानी है, ये चैप्टर नंबर 9 से, औद्योगिक क्रांति वाला जो चैप्टर है ना, वहाँ से ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो लोह प्रगलन का मतलब क्या है? लोह प्रगलन का मतलब है लोहे को पिघलाना। अब आपको पता है कि जब ज़मीन के नीचे से लोहा मिलता है ना तो अशुद्ध रूप में होता है, उसको पिघलाकर शुद्ध किया जाता है और उसको पिघलाने के लिए कोयले का इस्तेमाल किया जाता है। अब काठ कोयले की यहाँ पे बात की गई है। काठ कोयला होता है क्या है? तो काठ कोयला हम उस कोयले को कहते हैं जो कि लकड़ियों से बना होता है, है ना। अब लो-, लोहे को पिघलाते समय जब काठ कोयले का प्रयोग किया जाता है ना, तो उस समय कौन सी समस्या उत्पन्न होती है उसके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। तो देखो यार, काठ कोयला क्या होता है, कई बार लंबी दूरी तक ले जाते समय ये टूट जाते थे, बहुत छोटे-छोटे टुकड़ों में टूट जाते थे, तापमान भी ये सही नहीं देता था, है ना। इसके अलावा लकड़ियों की उपलब्धता भी कम थी उस समय जब औद्योगिक क्रांति चल रहा था, क्योंकि रेलवे पटरी बिछाने के लिए बहुत सारे पेड़ों को काट लिया गया था, तो ये उपलब्ध भी नहीं थे उतने मात्रा में, और ये पर्यावरण को प्रदूषण भी बहुत ज़्यादा करते थे, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स आपको इसमें बताने हैं। उसके बाद है सेटलर तथा नेटिव शब्द का अर्थ बताना है। सेटलर यानी कि इसको हम हिंदी में आबादकार बोलते हैं, आबादकार, और नेटिव यानी कि मूल बासिंदे या मूलवासी। उसके बारे में देखो, जो सेटलर शब्द है ना, एक तरीके से विदेशी लोगों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि आप मतलब जो यूरोप के लोग जैसे कि अमेरिका गए या फिर दूसरे देश में गए, तो वहाँ पे उनके लिए क्या था, सेटलर शब्द का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है, आबादकार शब्द का इस्तेमाल किया जाता था, जो कि यूरोप के लोग दूसरे देशों में आपको पता है उन्होंने क्या किया था, कब्जा किया था, और वहाँ पे जाके बहुत सारे लोग बस भी गए थे, तो उनके लिए सेटलर शब्द का इस्तेमाल और सेटलर शब्द का इस्तेमाल होता था। दूसरी तरफ आप अगर नेटिव की बात करें तो नेटिव यानी कि मूल बासिंदे। कौन है मूल बासिंदे? जो जिस स्थान पे पैदा लिए ना वहीं पे लंबे समय से रहते हुए आ रहे, तो वो कौन हो गए, वहाँ के मूल बासिंदे हो गए, ठीक है। ये आपको इसमें बताना था, तीन मार्क्स का क्वेश्चन था। उसके बाद हम बात करते हैं चाइना, चीन की भौगोलिक विविधता क्वेश्चन है। चीन एक भौगोलिक विविधता वाला देश है, वर्णन कीजिए। तो चाइना का भौगोल भौगोलिक विविधता यहाँ पे मतलब भौगोलिक विशेषता यहाँ पे आपको बताना है कि भाई जो चाइना है वो भौगोलिक विविधता वाला देश है। तो वास्तव में भाई चाइना क्या है, एक भौगोलिक विविधताओं वाला देश है, क्योंकि वहाँ पे अलग अलग प्रकार की जलवायु, अलग अलग प्रकार के भू क्षेत्र वहाँ पे पाए जाते हैं, पहाड़ी इलाके हैं ना। तो अगर हम यहाँ पे बात करें तो भाई चाइना में तीन प्रकार की नदियाँ बहती है। तीन सबसे बड़ी नदी की बात करें तो भाई पीली नदी वहाँ पे बहती थी, यांगतसी नदी जो कि दुनिया की तीसरी नदी और सबसे लंबी नदी है, पर्ल नदी की आप बात कर सकते हैं, है ना। यहाँ पे खान पान की बात कर सकते हैं, इसमें आप भौगोलिक विविधता तो भाई बहुत ज़्यादा थी क्योंकि अलग अलग जलवायु वाले क्षेत्र वहाँ पे थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको चाइना की भौगोलिक विशेषता में बतानी है। बाकी अगर आप चैप्टर की वीडियोस को देखे होंगे तो यार सारा कुछ हिस्ट्री में तो भाई एनिमेशन के थ्रू सभी चैप्टर को मैंने समझाया है। इसके अलावा आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो मैंने प्रोवाइड करा है। सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना इन्हीं में से आने वाले, जो Test Paper मैं बना बनाया हूँ आप लोगों के लिए, और इसके अलावा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो वीडियो बनाया हूँ सारे क्वेश्चन इन्हीं में से आने वाले हैं, कहीं बाहर से कुछ नहीं आने वाला है, ठीक है। तो चैनल पे अगर आप बने रहेंगे तो आप लोग बहुत ही अच्छा मार्क्स लेकर आएंगे, मेरे को पूरा विश्वास है। यार चैप्टर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो जो है ना उसको तो आप लोग एक बार जरूर ही देख ले, ठीक है। वहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझाया गया है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, सन यात सेन के तीन सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो ये तो भाई आपके स्कूल के टीचर ही बताते होंगे कि भाई बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये चैप्टर नंबर इलेवन से है, है ना। ऊपर वाला भी वैसे चाइना का जो भौगोलिक विविधता जो पूछा गया था, भौगोलिक विशेषता जो पूछा गया है, वो भी चैप्टर नंबर इलेवन से ही है, और ये भी चैप्टर नंबर इलेवन से क्वेश्चन है। तो सन यात सेन के तीन सिद्धांत थे, है ना, राष्ट्रवाद, गणतंत्र और समाजवाद। राष्ट्रवाद का मतलब ये था कि भाई वहाँ से जो चाइना में जो मांचू वंश था ना उसको सत्ता से हटाना था, क्योंकि मांचू वंश को एक विदेशी वंश मानते थे सन यात सेन और चाइना के लोग। इसके अलावा गणतंत्र का मतलब था एक गणतांत्रिक सरकार स्थापित करनी है, ठीक है, जो लोगों द्वारा चुनी जाएगी। और तीसरा समाजवाद, यानी कि भाई जो असमानताएं है उसको ख़त्म करना है, पूंजी का जो वितरण है ना वो सही ढंग से होना चाहिए। एक तरीके से असमानताओं को ख़त्म करना ही क्या होता है, समाजवाद होता है। ठीक है, ये हो गया सन यात सेन के तीन सिद्धांत हो गए। आगे बढ़ते हैं, अब देखेंगे हम कि भाई क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है कि 1870 के दशक में जापान में विद्यालय व्यवस्था और राष्ट्र के एकीकरण के लिए क्या कुछ किए गए थे, विस्तार से बताएं। ठीक है, 1870 में क्या हुआ, जापान के, जापान में विद्यालय व्यवस्था और राष्ट्र के एकीकरण के लिए कुछ कदम उठाए गए थे, उसके बारे में आपको बताना है। तो दो क्वेश्चन इसमें ऐड है, ठीक है। और आप अगर विद्यालय व्यवस्था के बारे में बताएंगे तो तीन मार्क्स इसके दिए जाएंगे और राष्ट्र के एकीकरण के लिए जो पॉइंट बताएंगे उसके तीन मार्क्स आपको दिए जाएंगे, यानी कि छः मार्क्स का क्वेश्चन है। ठीक है, अब विद्यालय व्यवस्था में कौन से बदलाव किए गए थे, तो भाई देखो जितने भी गर्ल्स और बॉयज़ थे उनके लिए सभी के लिए स्कूल जाना अनिवार्य कर दिया गया था। इसके अलावा पढ़ाई की फ़ीस बहुत ही कम कर दी गई थी, है ना। और जो एक तरीके से स्कूलों में क्या था कि राष्ट्रवाद के बारे में बहुत ज़्यादा अध्ययन कराया जाता था, माता पिता का सम्मान, गुरु का सम्मान, ऐसी जो विषय थे उसके बारे में बहुत ज़्यादा जोर दिया जाता था। ठीक है, तो ये ये सब विद्यालय व्यवस्था में बदलाव किए गए थे। इसके अलावा राष्ट्र के एकीकरण के लिए भी कुछ कदम उठाए गए थे, जैसे कि जो पुराने गाँव थे उसकी सीमा को बदला गया, एक नया प्रशासनिक ढांचा लागू किया गया, राजस्व की व्यवस्था की गई ताकि राजस्व यानी कि टैक्स की व्यवस्था की गई ताकि जो भी स्कूल या कॉलेज जो चल रहे हैं या स्वास्थ्य सेवाएं जो है वो जारी रह सके, है ना। इसके अलावा एक आधुनिक सैन्य बल तैयार किया गया और जो भी बीस वर्ष बीस वर्ष से अधिक युवा जो थे उन सभी को कुछ वर्ष के लिए सेना में कार्य करने के लिए कहा गया। तो ये सारी चीज़ें राष्ट्र के एकीकरण के लिए किए गए थे। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको इसमें बतानी है। थोड़ा आप लंबा आंसर आप बता सकते हैं इसमें, एक डेढ़ पेज का आंसर आप कम से कम लिखेंगे जब जाके आपको छः मार्क्स दिए जाएंगे। तो छः मार्क्स के क्वेश्चन को आप किस तरीके से अटैम्प्ट कर सकते हैं, देखिए सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन को आप अटैम्प्ट करते तो थोड़ा सा ना आप भूमिका लिखे सबसे ऊपर, भूमिका, है ना। या जैसे आप निबंध लिखते हैं तो प्रस्तावना लिखते हैं ना पहले, प्रस्तावना या भूमिका जिसको हम बोलते हैं, तो उसमें आपको क्या करना है, थोड़ा सा उस क्वेश्चन के बारे में बताना है, जिसमें आप जापान की थोड़ी सी राजनीति व्यवस्था के बारे में बोल बता सकते हैं या जापान का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे सकते हैं। उसके बाद इस क्वेश्चन के आंसर आप आसानी से जो भी पॉइंट्स है उसको लिख सकते हैं। पूरे छः मार्क्स आपको टीचर देगा। जब टीचर को खुद लगेगा कि हाँ यार इस स्टूडेंट में सही में नॉलेज है तो आपको पूरे छः मार्क्स ज़रूर देगा वो। ठीक है, उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सात देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सात जो कि चैप्टर नंबर नाइन से लिया गया है, औद्योगिक क्रांति मिश्रित वरदान साबित हुई, कैसे? अब बहुत सारे बच्चे ना एक क्वेश्चन को रट लेते हैं कि भाई औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में आ, मतलब शुरू हुआ था, उसके कारण रट लिया उन्होंने, उसके प्रभाव रट लिए, लेकिन जब क्वेश्चन को घुमाया गया ना इतिहास में, जब घुमाया जाता है ना तो बच्चे भी घूम जाते हैं, फिर बच्चों को पता नहीं चलता यार यार पढ़ा तो था लेकिन क्या क्वेश्चन आ गया, मिश्रित वरदान साबित हुआ। ये मिश्रित वरदान साबित हुआ मतलब क्या है? हमने तो औद्योगिक क्रांति का कारण बढ़ा, हमने प्रभाव पढ़ा, लेकिन ऐसा कोई शब्द हमने पढ़ा ही नहीं। लेकिन भाई देखो मिश्रित वरदान साबित हुआ, वरदान मतलब क्या होता है, कोई फ़ायदा आपको उससे हो रहा हो, है ना। तो औद्योगिक क्रांति क्या था, मिश्रित था, मिला जुला था, मतलब आ, इसके जो फ़ायदे थे और नुकसान दोनों ही इसमें आपको बताने हैं।
ठीक है, मिश्री मतलब एक तरीके से इसके सकारात्मक प्रभाव, औद्योगिक क्रांति के जो सकारात्मक प्रभाव रहे थे और नकारात्मक प्रभाव रहे थे, मतलब मिला जुला था ये, है ना। इसके अच्छे प्रभाव भी थे और बुरे प्रभाव, दोनों का मिला जुला ही था औद्योगिक क्रांति। तो इसमें औद्योगिक क्रांति के सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव के बारे में आपको बताना है। काफ़ी अच्छा आंसर आप बता सकते हैं। सकारात्मक प्रभाव में आप बोल सकते हैं कि भाई जो ब्रिटेन की जो राष्ट्रीय आय थी उसमें वृद्धि हो गई थी, परिवहन व्यवस्था का विकास भी तेज़ी से होने लग गया था। औद्योगिक क्रांति के चलते क्या हुआ, बहुत सारे नवीन आविष्कार भी ब्रिटेन में किए गए थे, है ना। इसके अलावा यातायात के साधनों का विकास भी तेज़ी से होने लग गया था। जो वस्तुएँ थी वो बहुत ही सस्ते दाम पे मिलने लग गई थी। इसके अलावा नकारात्मक प्रभाव में आप बता सकते हैं कि भाई बेरोजगारी में वृद्धि हो गई थी, है ना। इसके अलावा महिला और बच्चों का शोषण होता था, पर्यावरण प्रदूषण जैसी घटनाएँ देखने को मिलती थी। तो ये सारे आप नकारात्मक प्रभाव में लिख सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ है, गोल्ड रश से आप क्या समझते हैं तथा इसने अमेरिका के विकास में क्या योगदान दिया। गोल्ड रश बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और ये चैप्टर नंबर टेन से लिया गया है ना। जो मूल निवासी वाला जो आपका चैप्टर है, चैप्टर नंबर दस, वहाँ से लिया गया है। तो ये आपको सबसे पहले गोल्ड रश का अर्थ बताना है। इसमें गोल्ड रश है क्या, आप क्या समझते हैं गोल्ड रश से, और इसने अमेरिका के विकास में कैसे योगदान दिया था उसके बारे में आपको बताना है। दो क्वेश्चन इसमें ऐड है। सबसे पहले गोल्ड रश की बात कर लेते हैं। रश मतलब क्या होता है, भीड़, कहीं भी भीड़ इकट्ठी हो जाती है ना। तो ये था कि एक अफवाह फैलाई गई थी, कह दो यूँ कि 1840 की बात है, ये घटना कब की है, 1840 की, जब ये कहा गया कि भाई जो अमेरिका है ना, संयुक्त राज्य अमेरिका, वहाँ पे एक राज्य था कैलिफोर्निया। क्या नाम बोला, कैलिफोर्निया। कैलिफोर्निया में क्या है, ज़मीन के नीचे ना बहुत ज़्यादा सोना है, ये अफवाह फैलाई गई। और इस बात का खबर जब यूरोप के लोगों को लगा ना, तो बहुत ही ज़्यादा संख्या में यूरोप के लोग कहाँ भाग के चले गए, कैलिफोर्निया यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका चले गए। और वहाँ पे सोने की प्राप्ति के लिए भीड़ लग गई थी, इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, गोल्ड रश बोलते हैं। और इसने क्या किया, संयुक्त राज्य अमेरिका के विकास में भी बहुत ज़्यादा योगदान दिया। उद्योगों का विकास किया गया, रेलवे लाइन का विस्तार किया गया, ठीक है। इसके अलावा खेती का विस्तार किया गया, बहुत सारे चाइना से श्रमिकों को मंगाया गया और रेलवे लाइन बिछाने के लिए। तो ये सारी चीज़ें आप अमेरिका के विकास वाले पॉइंट में आप बता सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से इसका आंसर आपको करना है। उसके बाद हम पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति की बात कर लेते हैं। पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति कैसी थी, ये चैप्टर नंबर सेवन से क्वेश्चन है भाई, ठीक है। बदलती हुई सांस्कृतिक परंपरा जो नाम है वहाँ से क्वेश्चन है। तो पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति कैसी थी, देखो अब अगर हम आ, मतलब कुलीन परिवार के महिलाओं की बात करें या धनी परिवार के महिलाओं की बात करें तो उनकी स्थिति तो भाई उस समय बहुत ही अच्छी थी, लेकिन जो निम्न परिवार की जो महिलाएं थी उनकी स्थिति कोई खास नहीं थी, क्योंकि यार आ, मतलब स्त्री के शादी को बहुत ही बड़ा एक बोझ माना जाता था और ज़्यादातर जो परिवार के सदस्य थे वो अपने आ, मतलब बालकों को ही, लड़कों को ही पढ़ाना पसंद करते थे, क्योंकि उनको पता था कि भाई लड़कों को पढ़ाएंगे तो आज आगे चल के अच्छी नौकरी प्राप्त करेंगे और आगे बढ़ेंगे, लड़कियों को पढ़ाने, लड़कियों की पढ़ाई को उतना महत्व उस समय नहीं दिया जाता था। इसके अलावा दहेज में बहुत ज़्यादा मोटी रकम ली जाती थी और जो भी रकम आ, मिलता था उसको आ, जो मतलब आ, लड़के वाले होते थे वो क्या करते थे, अपने कारोबार में खर्च कर देते थे, वहाँ पे लगा दे, बिजनेस में पैसे लगा दिया करते थे। इसके अलावा घर में कोई भी हाँ, मतलब फैसले होता था, उस फैसले में भी लड़कियों को, महिलाओं को बोलने का कोई हक नहीं होता था। कुल मिला के कहने का मतलब, इसके अलावा ये भी आप भिक्षुणी बनने के लिए अगर मान लो दहेज की रकम जो मतलब लड़की के घर वाले हैं वो दहेज की रकम नहीं जुटा पाते थे तो भिक्षुणी बनने के लिए मठों में भेज दिया जाता था। यहाँ तक ऐसी स्थिति भी आ जाती थी। इसके अलावा अगर हम व्यापारी या साहूकार परिवार की बात करें, मतलब कोई व्यापारी व्यापारिक परिवार की महिला है तो वो कहीं ना कहीं एक महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाती थी। जब उन, उनका पति कहीं दूर दराज चला जाता था व्यापार करने के लिए तो उस समय अपने पति के व्यापार को भी संभालती थी महिलाएं। तो ऐसा नहीं है कि भाई महिलाओं की स्थिति हमेशा ही ख़राब थी, कुछ इस कुछ जगह पे ठीक भी थी, कुछ जगह पे ख़राब भी थी, ठीक है। तो ये पुनर्जागरण काल में महिलाओं की स्थिति के बारे में आप यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। तो ये छः मार्क्स के क्वेश्चन थे भाई, चार क्वेश्चन इसमें छः मार्क्स के ऐड किए गए हैं, यानी कि चौबीस मार्क्स का तो ये हो गया। और इसके अलावा आपका जो तीन मार्क्स के हैं, एक दो तीन चार और पाँच, यानी कि पंद्रह ही हो गए, है ना। पंद्रह और चौबीस हो गए आपके उनतालीस। अब मैप भी मैंने इसमें ऐड कर दिया, वैसे तीन लोकेशन है, ऑस्ट्रेलिया का मैप है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का मैप है जिसमें तीन लोकेशन ऐड करना है। आप कोई दो लोकेशन भी ऐड कर देंगे तो आपको मतलब ऐसे मैप तो भाई तीनों लोकेशन ही आप ऐड कर दें, क्योंकि इंपॉर्टेंट मैप है काफ़ी ज़्यादा। ऑस्ट्रेलिया का मैप आने के पूरे पूरे चांस है आपके पेपर में, ठीक है। तो तीन लोकेशन है। सबसे पहले लोकेशन नंबर वन जो दिया गया है, सबसे ऊपर यहाँ पे डार्विन आपको लिखना है, ठीक है, डार्विन है यहाँ पे। उसके बाद अगर नीचे आप यहाँ पे देखेंगे लोकेशन नंबर टू दिया गया है, ये है पर्थ, क्या है पर्थ। और नीचे आ जाएंगे आप तो ये है एडिलेड, एडिलेड, ठीक है। ये तीन लोकेशन आपके इस मैप में भरने हैं। सो आपको क्या करना है कि यार ये जो TestPaper है उसको सॉल्व करना है। आप एक बार लिख के देखेंगे ना तब आपको पता लगेगा कि हाँ वास्तव में आता है कितना है आपको। और उसके बाद आप Telagram को भी जरूर ज्वाइन कर ले, क्योंकि यहाँ पे सारे पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। और पीडीएफ मैंने बहुत सारे डाले भी रखे हैं जिसमें सभी चैप्टर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ है। तो आप इसको पहले खुद से लिखे आंसर को, उसके बाद उन पीडीएफ में जाके आंसर को मिला के आप चेक कर सकते हैं कि भाई आप कितने सही है, है ना, कितने क्वेश्चन के आंसर आप सही लिखे हैं। और एक बार मैंने आपको हिंट भी दे दिया है, तो एक बार आप लिख लेंगे तो आपको पूरा मतलब ये है कि भाई मार्क्स फिक्स हो जाएंगे। अगर ये क्वेश्चन आ जाते हैं ना तो वहाँ से आपके फिर कोई भी मार्क्स नहीं कटने वाले हैं, ठीक है। तो आखिर में बस इतना कहना चाहूँगा कि भाई इसको एक बार आप करके ज़रूर देखें। बाकी आगे पॉलिटिकल साइंस का भी दो TestPaper और हिस्ट्री का भी दो TestPaper और आपको प्रोवाइड कराया जाएगा, और फिजिकल एजुकेशन के TestPaper भी काम कर रहा हूँ तो वहाँ भी आपको वो भी TestPaper आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।